जिस भाईजान के नाम से कांप जाता है पूरा बॉलीवुड, जिसके सामने घुटने टेक देते हैं साउथ से लेकर हॉलीवुड के बड़े से बड़े सुपरस्टार। खुद सलमान खान के पिता ने बताई भाईजान की वो सच्चाई फूट फूट कर रोने लगे फैन। पचपन रुपए पिता सलीम खान और मुंबई का वो इलाका भाईजान की जिंदगी का सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट, जिसकी फिल्म तोड़ देती है बड़ी बड़ी फिल्मों की कमर, जिसके सामने ढीले पड़ जाते अक्षय कुमार से लेकर केजीएफ के रॉकी भाई। सामने आ गई भाईजान सलमान की असली कहानी। आ रही है बॉलीवुड के भाईजान सलमान खान की ऐसी बड़ी फिल्म, बड़े से बड़े अभिनेताओं की टूट जाएगी कमर, बर्बाद हो जाएगा साउथ सिनेमा का करियर। काम मांगने आएंगे सलमान खान से बड़े बड़े सुपरस्टार। इन सब के बीच एक कहानी ने बॉलीवुड को हिलाकर रख दिया। साल 2024 में आपने एक से बढ़कर एक बड़ी हिट फिल्में देखी होंगी, लेकिन यकीन मानिए अब हम जिस फिल्म के बारे में बताने जा रहे हैं उसको देखने के लिए आप आज से ही बेसब्री से इंतजार करने लगेंगे। साल 2024 में सलमान खान की आने वाली फिल्म अब तक के पिछले 50 सालों के सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी। भाईजान की इस फिल्म के आगे केजीएफ, बाहुबली समेत शाहरुख खान की पठान, जवान सब धरी की धरी रह जाएगी। आइए अब आप सबको बताते हैं कि भाईजान की आने वाली फिल्म किस फॉर्मेट पर होगी और ऐसा क्यों कहा जा रहा है कि वो अब तक के सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी। लेकिन उससे पहले आपको एक दिलचस्प बात बताते हैं। आखिरकार कैमरे के सामने सलमान खान के पिता सलीम खान क्यों फूट फूट कर रोने लगे? रोते हुए सलीम खान ने सलमान खान पर ऐसी बात बोल दी जिससे भाईजान के फैन सुनकर आग बबूला हो जाएंगे और उनको ये पता चलेगा कि जितने संघर्षशील सलीम खान थे उतने ही संघर्षशील सलमान खान भी हैं। भाईजान की फिल्म तो बाद में देखेंगे, लेकिन उससे पहले सलीम खान ने क्या कहा ये आपको पूरी डिटेल बताते हैं। अपने पुराने दिनों को याद करते हुए सलीम ने कहा कि शुरुआती दिनों में जब वो मुंबई आए थे तो उन्होंने मरीन ड्राइव पर मरीना गेस्ट हाउस में आधा कमरा किराए पर लिया था। वो चाहते थे कि वो पूरे कमरे को किराए पर ले, लेकिन आर्थिक हालातों के सही ना हो पाने के कारण उन्हें आधा कमरा ही किराए पर लेना पड़ा। उन दिनों कमरे का किराया पचपन रुपए था। उस किराए को देने के लिए काफी जद्दोजहद करनी पड़ती थी। सलीम ने कहा कि वो इंदौर में पिता की मौजूदगी में शानदार तरीके से जिंदगी को जीते थे, लेकिन खुद के पैरों पर कुछ करने का मन था, इसलिए वो मुंबई शिफ्ट हो गए। आर्थिक तंगी झेलते हुए धीरे धीरे हालात सही हो गए। उसी बीच सलमान और अरबाज ने भी जन्म लिया। आज ऊपर वाले के भरोसे से पूरा परिवार खुशहाल जीवन यापन कर रहा है। उन्होंने सलमान की तारीफ में कहा कि वो अच्छा बेटा और अभिनेता है। इन दिनों वो अपनी नई फिल्म को लेकर काफी व्यस्त हैं। सलमान अपनी आगामी फिल्म सिकंदर को लेकर शूटिंग में लगे हैं। सलमान खान और ए आर मुरुगदास की एक्शन से भरपूर इस थ्रिलर फिल्म सिकंदर में वीएफएक्स होगा, सस्पेंस होगा और तो और सबसे बड़ी बात भाईजान का वो एक्शन होगा जो ना तो अब तक किसी फिल्म में आपने देखा होगा और न ही किसी अभिनेता ने कभी किसी फिल्म में ऐसा रोल निभाया होगा। सिकंदर में सलमान खान यानी भाईजान डबल रोल में नजर आएंगे। फिल्म में सलमान खान एक बड़े बिजनेसमैन की भूमिका निभा रहे हैं जो समाज में अपने अच्छे काम के लिए जाना जाता है। इसके अलावा फिल्म में सलमान खान का दबंग रोल भी नजर आएगा जो अब तक किसी भी फिल्म में देखने को नहीं मिला है। भाईजान के इस रोल के आगे न सिर्फ उनकी अब तक की पिछली सभी फिल्में फीकी पड़ जाएंगी, बल्कि पिछले 50 सालों की फिल्मों के रिकॉर्ड भी टूट जाएंगे। फिल्म में सलमान खान एक पर्सनल चार्टर्ड प्लेन में विलेन के बेटे के साथ फाइट करते हुए नजर आएंगे। फिल्म के महज इस एक सीन ने ही अभी तक की सभी फिल्मों के एक्शन सीन को फीका कर दिया है।
पर्सनल चार्टर्ड प्लेन में विलेन के बेटे के साथ हुए इस एक्शन वीडियो की बातें सुनकर ही यह अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि इस फ़िल्म को किस शानदार अंदाज में फिल्माया गया होगा। बाहुबली स्टार सत्यराज ने फ़िल्म के एक्शन सीक्वेंस में चार चाँद लगा दिया है। फ़िल्म में एक ऐसा भी सीन शूट किया गया, जिसे सुनकर दूसरे अभिनेता बहुत हैरान है। दरअसल फ़िल्म में एक दस हज़ार पिस्तौल और गोलियों के साथ एक खास एक्शन सीक्वेंस को शूट किया गया है। सिकंदर के महज इस एक एक्शन सीन से बॉलीवुड के सारे के सारे एक्शन सीन पर पानी फिर चुका है। हर कोई इस फ़िल्म को देखने के लिए बेसब्री से इंतज़ार कर रहा है। वहीं फ़िल्म की शूटिंग के चलते सलमान खान ने भी पिछले दो महीने से खुद को अपने सभी ज़रूरी काम और प्रोजेक्ट से दूर कर लिया है। फ़िल्म को साल 2025 में ईद के मौके पर रिलीज़ किया जाएगा।